नमस्कार जनता के लिए जनता की अवाद जनता समचार में आपका स्वागत है आप देखते हैं दिन भर खबरे लेकिन हम देखाते हैं सिर्फ सची खबरे आईए देखते हैं आज की प्रमुख खबरे यूपी के कानपूर देहात में हाथसा तेज रफ्तार ट्राला पलटने से 6 मजदूरों की मौत 15 की हालत गंभीर उत्तर प्रदेश के कानपुर दिहात में मंगलवार सुबा एक टेज रफ्तार ट्राला पलट गया इसकी चपेट में आये 22 मजदूरों में से 6 की मौत हो गई और 15 गंभी रूप से घायल है जिने जिलास्पताल में भरती कराया गया है हाथसा भोगनी पुर इलाके में हुआ सभी मजदूर ट्राला में ही सवार थे ट्रक में सवार घायल शिवलाल ने बताया कि सभी मजदूर हमीर पुर जिले के कलॉली तीर और बरनाव गाओं के रहने वाले हैं एक ठेकेदार उन्हें फिरोजबाद से सिरसा गंज ले जा रहा था ट्राला कोईले से भरा था सिवलाल ने बताया कि वे और उनके साथ ही बार बार ड्राइवर को कह रहे थे कि गारी धी में चलाएं लेकिन वह नहीं माना और ट्राला पलट गया ट्राला पलटे ही चीक पुकार मच गई आवाज सुनकर आसपास की लोग मौके पर पहुँच गए और ट्रक में फसे मजदूरों को बाहर निकालने लगे सुचना मिलने पर पुलिस भी पहुची और सभी घायलों को बाहर निकाल कर पुकराया के समुदाइक स्वास्त केंद्र में भेजा गया और वहां से उन्हें कानपूर देहात में मार्ती जिला अस्पताल में रिफर किया गया खानाशत्रमें मौख फास गौण परता है एक कोईले लधी ट्रट जो इटावा के दरफ जा रही थी उस पे 22 मजदूर इटावा ही जा रहे थे तो ट्रक पलट गई थी और ट्रक कोईले से भरी थी तो जो मजदूर उसके उपर सवारी थे वो उसकोईले के निचे आ गये पुलिस बल्द वारा-ज़रेशकु जिसमें और लोगों को तो बचा ले उनका भी इलाज चला है आप देख रहे हैं जनता के लिए जनता की आवाज जनता समचार अन्य खबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें